या हम सभी अपने जीवन में सुख की निरंतर अभिवृद्धि के लिए नीति के विषयों का श्रवण कर रहे हैं। नीति कहती है, जो लाभप्रद हो उसे कभी छोड़ना नहीं, और जो हानिप्रद हो उसे कभी जोड़ना नहीं। जिससे जीवन में हानि हो उसे कभी छोड़ना नहीं, और जिससे जीवन में लाभ ना हो, जिससे हानि हो उसे कभी जोड़ना नहीं, और जिससे लाभ हो उसे कभी छोड़ना नहीं। आप देखो कि पैर में कांटा चुभ जाए तो बुद्धि पूर्वक सुई डाल करके निकालते हैं, लेकिन उस सुई को या अल्पिन को गले में लटका के भी चलते हैं, क्योंकि गले में लटकाने से हानि नहीं है, और वही सुई पैर में चुभ जाए तो हानि है। तो जो हानिप्रद हो सो छोड़ो। ऐसा कहते हैं प्राकृत में, दूर दो मुंच, दूर से ही छोड़ दो, यहाँ तक आने ही मत दो। लेकिन जो लाभप्रद हो उसे जाने मत दो। आज यहाँ उसी लाभ और हानि की बात कर रहे हैं कि मनुष्य के अंदर बहुत सारे प्रकार के भाव होते हैं, बहुत सारे प्रकार की क्रियाएं होती हैं, जिसमें कि कुछ अच्छा है, कुछ खराब है, कुछ पागलपन जैसा भी है। तो कई प्रकार के पागलपन होते हैं, उसमें से क्रोध सबसे बड़ा पागलपन है। कई प्रकार के पागलपन होते हैं, उसमें क्रोध जो है वो सबसे बड़ा पागलपन है। क्रोध एक ऐसा पागलपन है जो दूसरों के साथ साथ आपको भी नष्ट करता है। जब आप खुश रहते हो, एक अलग उमंग रहती है, काम करने की अलग जोश रहता है, और जब क्रोध में आते हो ना, वो उमंग नष्ट हो जाती है, कुछ नहीं बचता। ऐसा हर व्यक्ति के साथ होता है। क्रोध नहीं करना चाहिए ऐसा कहने वाले के साथ भी होता है, लेकिन कंट्रोलिंग पावर अपने ऊपर है कि अपन को कैसे क्रोध नहीं करना। आप जीवन में एक दिन देखो कि जब आपने क्रोध किया हो, ऐसा कोई दिन याद करो जब आपने क्रोध किया और जबरदस्त क्रोध किया हो, आर पार की, वो जो आपने क्रोध किया था, वो जो आपने क्रोध किया था, अब एक मिनट के लिए विचार करना, बाद में पछतावा हुआ कि नहीं।
बोलो भाई, पछतावा हुआ कि नहीं? गुस्से में दिया आपने फोन और दीवार में फेंक दिया, थाली ली गुस्से में भोजन फेंक दिया, और छोटे बच्चों को देखो उन्होंने लिया सिर दीवार में मार दिया। अब हुआ क्या, इतना बड़ा घूमड़ आ गया सिर पे नीला, अब वो मंकी कैप लगा के घूम रहा है कि देखिए नहीं किसी को। ये गुस्से का प्रतिफल है। तो गुस्सा एक प्रकार का पागलपन है, वो आप ही जगाते हो अपने अंदर से। निमित्त बाहर के मिल सकते हैं, बाहर के निमित्त मिलेंगे ये मानते हैं, लेकिन इन बाहर के निमित्तों से हमें प्रभावित नहीं होना है। ये बड़ी बात है। हम भी तो बिना कपड़े के हैं, हमको भी तो ठंडी गर्मी लगती है, लेकिन हमको लगती क्यों नहीं है? क्योंकि हम मानते नहीं हैं कि हमें लग रही है। जब कोई निमित्त मिलता है क्रोध का तो आप उसको अपना मानते हो, इसलिए क्रोध भड़कता है। किसी व्यक्ति ने आपको गाली दी, और सागर की बड़ी प्रसिद्ध होती है, तो उसने बड़ी एक आपको गाली दे दी और आपने उसको बिना देखे चले गए। ऐसा बड़ा मुश्किल काम है। उसने जैसे ही गाली दी और आपने पलट के उसको दो गाली और दी, क्रोध आ गया और हाथापाई हो गई। देखो, अगर आप उस निमित्त से प्रभावित नहीं होते तो काम हो जाता, तो काम हो जाता। भारतीय, भारत सरकार को पता है कि जैन लोगों का प्रदर्शन था, अगर ये जो रोड पर आए थे ये लूटामारी कर देते ना, ये अगर लूट कर देते तो लूट में चेहरा किसी का है ही नहीं। अगर ये लूट कर देते फिर क्या होता बताओ बाजारों का। किसी ने लूट नहीं करी, किसी भी एक व्यक्ति को भी नुकसान नहीं पहुंचा, ना डंडे चले ना कुछ हुआ। दूसरों को प्रदर्शन भी करना है तो ऐसा करो कि हमने प्रदर्शन किया, हम जोश में थे लेकिन होश में थे, क्रोध में नहीं थे, नाराज थे, नाखुश थे, आक्रोश में नहीं थे। तो इस प्रकार की प्रक्रिया का ध्यान रखना चाहिए कि आपको अपनी बात रखने का पूरा हक है। आपकी बात मानी जाएगी कि नहीं मानी जाएगी, कर्म का योग है, लेकिन देखो कि उसमें क्रोध का कितना परसेंटेज है अंदर से। माना कि आप नहीं कह रहे और अंदर अंदर भी चल रहा है, कई बार ये भी होता है, बड़ा व्यक्ति क्रोध नहीं कर पाता या छोटा व्यक्ति क्रोध नहीं कर पाता, वो अंदर अंदर घुटता है। कोई बात नहीं, घुटने दो। लेकिन अब यहाँ पर प्रश्न इसका ये है कि जो क्रोध आपको जागृत हुआ है, उस जागृत हुए क्रोध को आपने कैसे रोक के रखा है? दुनिया में ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जिसको क्रोध ना आता हो। मोटिवेशन स्पीच देने वाले भी डिमोटिवेट होते देखे जाते हैं।
प्रसन्न होकर के, मुस्कुरा करके हर व्यक्ति का काम करने वाले व्यक्ति के भी काम अटके देखे जाते हैं, सबका अपना अपना कर्म है। लेकिन इन सबके मिलने पर क्रोध नहीं करना। स्माइलिंग, मुस्कुराओ थोड़ा सा। अरे जब विपत्ति आए तब भी मुस्कुराते रहो, तब बात है। जब विपत्तियाँ आए और आप मुस्कुराते रहो तब बड़ी बात है। आपके मन के विरुद्ध हो गया अथवा आपने कहा है कोई समझ ही नहीं रहा है, तुमने सही कहा है, लेकिन आपकी बात को आपकी अपेक्षा से समझा नहीं जा रहा है, तब भी ठीक है। अपने अपने काम के लिए मना नहीं है, आप अपनी बात मनवा लो, लेकिन बिना क्रोध के। सामने वाले व्यक्ति को अपनी बात रखने का पूरा हक है जब तक वो सही साबित ना हो जाए, लेकिन बिना क्रोध के। जैसे किसी व्यक्ति को अपने बुलाया, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, चेहरा देखना भी, इधर आओ, इधर आ, इधर आ, दोनों में बुलाया जा रहा है। एक में कह रहे हैं भैया इधर आना, और एक से कह रहे इधर आ, आ इधर आ, तुरंत आ। तो वो जो मुद्रा है वो क्रोध की है। तो क्रोध की मुद्रा में आप बुलाओगे तो गली में घूमने वाला जानवर भी नहीं आएगा, वो भी भाग जाएगा। उसको ही पता है कि अभी क्रोध में भाग लो। हाथ में लेकर के बिस्किट भी फेंकते हो आप जानवर के लिए, और हाथ में पत्थर रख के ही फेंकते हो, उसको पता है कि बिस्किट फेंक रहे हैं कि पत्थर। चेहरे के एक्सप्रेशन बदल जाते हैं, चेहरे के एक्सप्रेशंस बदल जाते हैं। इस चीज़ का ध्यान रखो, इस वस्तु का ध्यान रखो। क्रोध जो है आपके लिए विष के समान है, आप जो खुशी खुशी पी रहे हो, इसलिए क्रोध नहीं करना। कोई आपके लिए कितनी अनर्गल बोल सकता हो कि तुम्हारा कोई स्टैंडर्ड नहीं है, तुम्हारी लॉबी खराब है, तुम्हारे में, तुम्हारे अंदर कोई गुण नहीं है, ये सब बोल सकता है व्यक्ति, ठीक है। तुम्हारा क्या स्टेटस क्या है तुम्हारा, तुम्हारे मेरे सामने तुम्हारी कोई औकात नहीं है, ठीक है, ठीक है, औकात बना के बात करेंगे, जाओ।
जब आप तुम्हारे सामने, हमारे सा, आपके सामने मेरी कोई औकात नहीं है तो हमसे बोल क्यों रहे हो फिर? हमारे लिए बोल क्यों रहे हो फिर? कोई बात नहीं, ऐसे शब्द मिलने पर भी ठीक है।
काम चलेगा।
अपने आप को बूस्ट अप करो, उससे कुछ मत कहो। किसी ने कहा हो कभी बचपन में याद करो, अब बेटा क्या करोगे, तुम्हारे पास खाने को नहीं है, आना तो हमारे ही पास पड़ेगा ना भीख मांगने। वो दिन याद रखना, उससे कुछ कहना नहीं, उसकी बातों को अपने मोटिवेशन के लिए आप एनर्जी बनाओ कि अब मुझे अपने लिए कुछ करना है। मोटिवेशन की एनर्जी बनाओ। आपके पास दिन भर बहुत टाइम रहता है, कुछ और सीखो ना, किसने मना किया है, कुछ और करो। खाली बैठे रहोगे तो विकास नहीं होगा, कुछ ना कुछ करोगे तो विकास होगा, आंतरिक विकास। और अगर आपने कुछ ना कुछ नहीं किया तो आपके साथ वाला आगे जाएगा, फिर आपको क्रोध आएगा, आपके साथ वाला आगे जाएगा। जैसे इनसे कहा कि भाई काम करो, सो इन्होंने तुरंत कर लिया। दूसरे से कहा तो बोले हमारे पास लैपटॉप नहीं है, ठीक है, उसको लैपटॉप दिया, बोले टाइम नहीं है। जिसको नहीं करना है उसके पास सौ बहाने, उसको करना है उसके पास सौ बहाने। क्रोध जो है उसको जीतने का तरीका क्या है? उसको जीतने का तरीका है मौन। क्रोध को हथियार मत बनाओ अपने घात का, क्रोध को शक्ति बनाओ अपनी जीत का। जब निमित्त मिले क्रोध के तो शांत होकर के देखो कि इस पूरे परिप्रेक्ष्य में मैं गलत हूं कि नहीं। ठंडे होकर के गलत हो तो सुधार करो, नहीं हो तो जवाब मत दो, जीत के जवाब देना। और ऊपर बढ़ जाओ तो जीत से जवाब देना। देखो कंस, रावण, ये सब क्रोध में गए हैं। जरासंध, ये सब क्रोध में मरे हैं, क्रोध में। दुर्योधन, ये सब क्रोध में गए हैं। अगर क्रोध न करके शांति से निर्णय लेते, इनके साथ ऐसा नहीं होता। कहते सभी हैं कि मुझे अर्जुन बनना है, राम बनना है, लेकिन क्रोध नहीं छोड़ते, इसलिए दुर्योधन बन के, रावण बन के घूम रहे हैं। और सबसे बड़ी बात है कि जब भी क्रोध करते हो तो आपस की प्रीति टूटती है। जब भी आप क्रोध करते हो ना तो आपस की प्रीति टूटती है। पुरानी बात याद आ जाती है कि यार अभी तो बड़ी मीठी बात कर रहा है, उस दिन तो चटक रहा था, अभी अच्छे से कह रहा है और उस दिन बड़ा चटक रहा था मेरे ऊपर।
लेकिन माँ की तरह हृदय करो, माँ की तरह। बच्चा माँ के बाल भी खींच देता है, गुस्से में मार भी देता है, कहीं भी मार देता है, गोदी में ले माँ तो भी उसके चेहरे पर भी नोच देता है, लेकिन माँ उस बात को याद नहीं रखती। याद रखती है क्या? इसलिए कोई अगर क्रोध भी करे तो माँ की तरह भूलते जाओ, लेकिन किसी भी परिस्थिति में शांत भाव को छोड़ना नहीं, जो हानिकारक हो, जो आपकी छवि गिराता हो, ऐसे क्रोध को छोड़ें और शांत भाव से नाता जोड़ें। ऐसे क्रोध को छोड़ें। क्रोध से आप जितना दूर हटो हटोगे उतना अधिक आपका विकास होगा। क्रोध आए एकदम शांत हो जाओ, चेहरे पे क्रोध नहीं दिखना चाहिए। और माना कि अभी हमको बहुत तेज क्रोध आ रहा है, क्रोध भी कसाय है और हास्य भी कसाय है, लेकिन क्रोध कसाय से आपकी छवि गिर जाती है, हास्य कसाय से छवि नहीं गिरती। नुकसान तो होता है लेकिन छवि तो बच जाती है कम से कम। पूरा पूरा टोटल लॉस तो नहीं हो रहा, हाफ लॉस हो रहा है, टोटल लॉस नहीं हो रहा। ठीक है, गुस्सा आ रहा है ना, मौन, मुस्कुरा के। कठिन है, पुरुषार्थ साध्य, असाध्य नहीं है। जैसे किसी की कोई इष्ट वस्तु चली जाए, चोरी हो जाए, फोन चोरी हो जाए, कैसा लगता है? उसमें हमारा डाटा था, फोन नंबर थे, सिर पटक लें, फोड़ लें, क्या कर लें, लेकिन उसके बाद हुआ क्या? ठीक है, सब एक दिन में डाटा समाप्त होता कि नहीं? इतने साल तक जोड़ा और एक दिन में समाप्त। फिर भी क्रोध नहीं करना। बहुत साल तक संपत्ति जोड़ी, एकदम से छूट गई, समाप्त। क्रोध नहीं करना। परिस्थितियां विपरीत आए लेकिन क्रोध ना आए, शांत भाव रहें, इसका पुरुषार्थ करना। सफलता दो गुनी नहीं सौ गुनी मिलेगी, क्योंकि क्रोध से काम बिगड़ते हैं, शांत भाव से काम बनते हैं। जब आप शांत रहते हैं, भाव अच्छे होते हैं, उसको कहते हैं विशुद्धि। उन विशुद्धि से काम बनता है। जब आप क्रोध करते हैं, भाव होते हैं नीचे के, कसाई आती है, फिर विशुद्धि जाती है, पाप आता है। इसलिए आज की नीति भूलना नहीं, क्रोध एक पागलपन है, उससे दूर हटना है। ठीक है, शेष अपन आगे विचार करेंगे। आप इस पागलपन से बचें, क्योंकि अगर पागल कुत्ता काटे तो इंजेक्शन भी लगते हैं और जान जाने की गुंजाइश भी है, है ना। ऐसी क्रोध है, पागलपन है और उसने काट लिया है तो भैया मुश्किल है। इसलिए इस पागलपन से बचें और अपने आप को ज्ञानी बनाने का प्रयास करें। शेष आगे विचार करेंगे। भगवान महावीर स्वामी की, आचार्य भगवान गुरुवर विशुद्धसागर जी महाराज की जय।